आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
बच्चों क्वेश्चन दे रखा है, चित्र में संशोधित मीटर सेतु को दर्शाता है जो समान समय पर दो अज्ञात प्रतिरोध के मापन के लिए प्रयुक्त है, ठीक है। जब पहला गेल्वेनोमीटर संतुलन लंबाई प्राप्त करने के लिए प्रयुक्त है, यह बिंदु C पर पाया जाता है, ठीक है। अब पहले गेल्वेनोमीटर को हटाया जाता है तथा दूसरे गेल्वेनोमीटर को प्रयुक्त किया जाता है जो D पर संतुलन बिंदु देता है, ठीक है बच्चों। चित्र में दी गई है सूचना का प्रयोग करना है, ठीक है। यहाँ पे ए बी हमें दे रखा है L, AC दे रखा है L by four, A D यहाँ पे लंबाई दे रखी है बच्चों टू एल बाई थ्री, तो आर वन आर टू के प्रतिरोध यहाँ पे क्या होंगे बताना है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम देखते हैं बच्चों ऑप्शन ए बी सी और डी, तो बताना इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए बच्चों, हम क्या देखते हैं कि जो गेल्वेनोमीटर जो होता है बच्चों, जब सी बिंदु पे क्या मिलता है बच्चों, संतुलन मिलता है, ठीक है। उस समय डी नहीं होता है बच्चों, ठीक है, मतलब इस गेल्वेनोमीटर को हटाते हैं, अब सी बिंदु पे संतुलन मिल रहा होता है, ठीक है। तो इसके लिए हमें पता है बच्चों कि व्हीटस्टोन सेतु संतुलन के सिद्धांत से हम लिख सकते हैं बच्चों कि जो प्रतिरोध होता है, ठीक है, मान लेते हैं इसको आर ए प्रतिरोध अपान आर बी प्रतिरोध बराबर क्या होता है बच्चों, L A by L two, ठीक है, संतुलन लंबाई हो जाएगी। तो इसके लिए हम इसको कैसे समझते हैं बच्चों, आर ए प्रतिरोध इसका मतलब इधर का है इस वाले गेल्वेनोमीटर की, जब सी बिंदु पे क्या मिलता है बच्चों, यहाँ पे संतुलन लंबाई मिल रही है, ठीक है। तो ये प्रतिरोध हो जाएगा आर वन, आर ए इधर का प्रतिरोध है और इस गेल्वेनोमीटर के इस वाले बिंदु पे आर बी प्रतिरोध मानते हैं। तो क्या आर बी प्रतिरोध कह सकते हैं बच्चों, ये नहीं है, तो ये दोनों कैसे बच्चों समांतर क्रम में है, तो क्या हो जाएगा R one plus R two हो जाएगा, ठीक है, ओके। और लंबाई की अगर बात करें तो ए और सी हमें दे रखा है बच्चों एल बाई फोर है, ठीक है। टोटल लंबाई कितनी है बच्चों, एल है, तो ये कितना हो जाएगा L minus L by four कर देते हैं, ठीक है, L minus L by four, तो कितना हो जाएगा बच्चों थ्री एल बाई फोर, तो एल वन और एल टू मिल गया, ठीक है। संतुलन से पहले ये एल वन, संतुलन, संतुलन के बाद सी और डी के सी और बी के मध्य एल टू लंबाई हो जाएगी ये, ठीक है। अब बच्चों यहाँ पे फार्मूला हमें मालूम है, वैल्यू हम यहाँ से मालूम कर सकते हैं अब, ठीक है। तो इस सूत्र में बच्चों हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट करते हैं, तो जब संतुलन, जब सी बिंदु पर संतुलन मिलता है, ठीक है, जब सी बिंदु पर क्या होता है बच्चों, संतुलन मिलता है, ठीक है, सी बिंदु पर संतुलन मिलने पर, सी बिंदु पर संतुलन लंबाई मिलने पर, ठीक है बच्चों, संतुलन लंबाई मिलने पर हम लिख सकते हैं बच्चों जो क्या है एल वन है, ठीक है? तो यहाँ से हम लिख सकते हैं बच्चों कि ये हो जाएगा आर वन आर वन मतलब यहाँ पे आर और आर बी की अगर बात करें बच्चों तो ये क्या हो जाएगा R one plus R two right बच्चों? ओके। बराबर क्या हो जाएगा बच्चों? ये हो जाएगा एल बाई फोर और ये क्या हो जाएगा बच्चों? Three L by four right? तो यहाँ से हम लिख सकते हैं बच्चों एल बाई फोर से एल बाई फोर कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से आएगा एक बटा तीन। क्या सही लिखा हमने बच्चों? बिल्कुल करेक्ट है। तो यहाँ पे देखिए बच्चों R one plus R two बराबर क्या हो जाएगा बच्चों? थ्री आर इसको समीकरण एक मान लेते हैं, ठीक है? अब बात करते हैं बच्चों इसको सेकंड पार्ट की तो सेकंड पार्ट में डी बिंदु पे मिलता है, उस समय ये नहीं होता है, ठीक है बच्चों? तो अब यहाँ पे स्थिति फिर बदल जाएगी। इधर जो हमें संतुलन बिंदु मिल रहा है बच्चों, ये आर ए अब ये वाला हो जाएगा आर बी तो आर बी तो हो जाएगा are to के बराबर और आर ए क्या हो जाएगा बच्चों यहाँ पे? आर प्लस आर वन के बराबर, राइट? ओके, लंबाई की बात कर लेते हैं बच्चों। अब इस बार डी है तो डी वन एल वन यहाँ पे हमें मिलेगा बच्चों ए और डी के बीच की दूरी मतलब टू एल बाई थ्री। तो ये कितना हो जाएगा बच्चों? ये हो जाएगा एल टू और ये हो जाएगा L minus two L by three. तो यहाँ से क्या मिलेगा बच्चों? एल बाई थ्री मिलेगा, ठीक है? तो हमें यहाँ पे बच्चों सभी वैल्यू मिल चुकी हैं। अब सूत्र का उपयोग करते हैं बच्चों। यहाँ पे लिख लेते हैं जब डी बिंदु पर संतुलन लंबाई मिलती है, ठीक है? डी बिंदु पर डी बिंदु डी बिंदु पर संतुलन लंबाई मिलने पर, ठीक है बच्चों? डी बिंदु पर संतुलन लंबाई मिलने पर हम यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों कि क्या हो जाएगा? आर ए आर ए हो जाएगा बच्चों आर प्लस आर वन, ठीक है? लिख लेते हैं बच्चों आर प्लस आर वन बटा यहाँ पे क्या हो जाएगा बच्चों? Are to. L one कितना है बच्चों? हमें दे रखा है ए से डी के बीच की दूरी टू एल बाई थ्री, तो टू एल बाई थ्री और ये कितना हो जाएगा बच्चों? एल बाई थ्री। देख लेते हैं बच्चों, वैल्यू तो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगी, एल बाई थ्री से एल बाई थ्री बचेगा टू, और यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों आर बराबर क्या मिलेगा बच्चों? आर प्लस आर वन बराबर हो जाएगा टू are to, और यहाँ से अगर हम देखें बच्चों तो हमें मिलेगा आर बराबर two R two minus R one. इसे मान लेते हैं समीकरण दो। तो समीकरण एक और दो को हल करते हैं। अब यहाँ पे हल कर लें बच्चों, तो समीकरण एक व दो को हल करने पर, ठीक है, समीकरण एक व दो से हम यहाँ पे लिख सकते हैं बच्चों कि अगर हम दोनों को जोड़ देते हैं, ठीक है, समीकरण एक प्लस दो से जोड़ने पे हम देखते हैं बच्चों आर वन तो आर वन कैंसिल हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे मिलेगा बच्चों थ्री आर आर वन से आर वन कैंसिल हो गया बच्चों, और टू आर टू और आर मिलके क्या हो जाएगा, थ्री आर टू, राइट। और इधर क्या हो जाएगा बच्चों, थ्री आर प्लस आर कितना होगा बच्चों, फोर आर। तो आर टू की अगर हम बात करें तो क्या मिलेगा बच्चों यहाँ पे, फोर बाई थ्री, चार बटा तीन आर, ठीक है। तो क्या आर टू यहाँ पे हमें मिल रहा है बच्चों, चार आर बटा तीन, चार आर बटा तीन बिल्कुल मिल रहा है बच्चों इस वाले में, ठीक है। आर टू, आर वन की बात कर लेते हैं बच्चों, आर वन भी हमें मिल जाएगा, किसी भी एक वैल्यू में आप यहीं पे रख लेते हैं बच्चों, ठीक है। तो आर टू की वैल्यू रखेंगे अगर तो आर वन हमें मिलेगा, तो आर वन बराबर पहले लिख लेते हैं बच्चों, आर प्लस आर वन इधर लाते हैं बच्चों, ठीक है। तो टू आर टू माइनस का आर हो जाएगा, राइट। अब वैल्यू पुट करते हैं बच्चों आर टू की, तो आर वन यहाँ से हमें मिल जाएगा टू आर टू कितना बच्चों, चार बटा तीन आर माइनस का आर है, ठीक है। तो एलसीएम लेना होगा बच्चों हमें यहाँ पे, तो एलसीएम हो जाएगा तीन, तो यहाँ से मिलेगा बच्चों तीन, चार दूना आठ माइनस का तीन, तो आठ माइनस तीन कितना हो जाएगा बच्चों, पाँच आर बटा तीन। तो पाँच आर बटा तीन इसी में है, इसका मतलब पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, राइट। सो थैंक यू बच्चों।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।